प्राचीन भारत के हृदय में भारशिव वंश ने अपना नाम अंकित किया, जो उत्तर, मध्य और पूर्वी भारत के एक महत्वपूर्ण हिस्से पर राज टैक्सता था। उनका रूल काल समृद्धि और शक्ति का युग था, जो सैन्य कौशल और कुशल शासन की नींव पर बना था। छोटे राज्यों और बदलते गठबंधनों की पृष्ठभूमि से उभरते हुए भारशिवों ने इस क्षेत्र पर अपनी पकड़ मजबूत कर ली। एक ऐसा वंश स्थापित किया जो भारत के ऐतिहासिक परिदृश्य पर एक अमिट छाप छोड़ेगा। उनकी कहानी महत्वाकांक्षा, रणनीति और एक शक्तिशाली वंश की स्थायी विरासत की कहानी है। भारशिव समझते थे कि सच्ची शक्ति केवल सैन्य शक्ति से नहीं, बल्कि बुद्धिमान और दयालु शासन से भी आती है। इस दृष्टिकोण ने उन्हें अपनी प्रजा की वफादारी दिलाई और उनके शासन की स्थिरता सुनिश्चित की। वंश का उदय इंडियाई इतिहास में एक महत्वपूर्ण अवधि का प्रतीक है, जो एक शक्तिशाली साम्राज्य को आकार देने में प्रभावी नेतृत्व और स्ट्रैटेजिक कौशल के प्रभाव को प्रदर्शित टैक्सता है। भारशिव शासक अपनी प्रभावी एडमिनिस्ट्रेशनिक प्रणालियों के लिए जाने जाते थे, जो वंश की सफलता और दीर्घायु के लिए महत्वपूर्ण थीं। उन्होंने शासन की एक सेंटर स्वीकृत प्रणाली की स्थापना की, जिसमें प्रांतों का नेतृत्व नियुक्त अथॉरिटियों द्वारा किया जाता था, जो सीधे राजा को रिपोर्ट टैक्सते थे। इसने उनके पूरे डोमेन में कुशल कर संग्रह, कानून प्रवर्तन और शाही फरमानों के कार्यान्वयन को सुनिश्चित किया। भारशिव वंश के सबसे प्रमुख शासकों में राजा चंद्रशेखर अपनी सैन्य प्रतिभा और एडमिनिस्ट्रेशनिक सुधारों के लिए जाने जाते हैं। उनके रूल काल में राज्य के क्षेत्र का एक महत्वपूर्ण विस्तार और नवीन रेवेन्यू संग्रह प्रणालियों का कार्यान्वयन देखा गया, जिसने आर्थिक विकास को बढ़ावा दिया। एक और उल्लेखनीय शासक रानी अवंतिका को उनकी बुद्धिमत्ता और कला के संरक्षण के लिए याद किया जाता है। उनके रूल काल में साहित्य, संगीत और वास्तुकला का विकास हुआ, जिससे वंश की विरासत में एक जीवंत सांस्कृतिक आयाम जुड़ गया। भारशिवों ने समृद्ध शहरों का एक नेटवर्क स्थापित किया, जो व्यापार, संस्कृति और प्रशासन के केंद्र के रूप में कार्य टैक्सता था। इन शहरी सेंटर्सों को स्ट्रैटेजिक रूप से महत्वपूर्ण व्यापार मार्गों पर स्थित किया गया था, जो वंश के आर्थिक कौशल को और मजबूत टैक्सते थे और उन्हें वाणिज्य और सांस्कृतिक आदान प्रदान के एक व्यापक जाल से जोड़ते थे। इन शहरों में चहल पहल वाले बाजार, भव्य मंदिर और प्रभावशाली सार्वजनिक कार्य वंश की समृद्धि और शहरी विकास के प्रति प्रतिबद्धता के प्रमाण हैं।
जैसे जैसे वंश का विस्तार हुआ और उसकी स्ट्रैटेजिक जरूरतें विकसित हुईं, वैसे वैसे उसकी राजधानी का स्थान भी बदलता गया। शुरुआती शासकों ने श्रावस्ती के स्ट्रैटेजिक रूप से स्थित शहर में अपनी सत्ता की सीट स्थापित की, जिसे महत्वपूर्ण व्यापार मार्गों से इसकी निकटता और इसकी रक्षात्मक स्थिति के लिए चुना गया था। बाद में राजा विक्रमादित्य द्वितीय ने राजधानी को पाटलिपुत्र के भव्य शहर में लोकेशन आंतरित कर दिया। यह कदम वंश की बढ़ती महत्वाकांक्षाओं और शक्ति और प्रभाव के एक अखिल इंडियाई नेटवर्क के केंद्र में रहने की उसकी इच्छा को दर्शाता है। Section four, Echoes of the Vedic Age, Lineage and Legacy. Bharshiv वंश ने एक ऐसे वंश का दावा किया जो वैदिक काल के पूजनीय सेजियों और परंपराओं तक फैला हुआ था, जो प्राचीन भारत में गहन बौद्धिक और आध्यात्मिक विकास का काल था। एक सम्मानित अतीत से इस संबंध ने उनके शासन को वैध बनाने और उन्हें ज्ञान और धार्मिक शासन में डूबी हुई विरासत से जोड़ने का काम किया। भारशिवों ने ऋग्वेद और अर्थशास्त्र जैसे वैदिक ग्रंथों में निहित सिद्धांतों को अटैक्षित किया, इन प्राचीन आदर्शों को शासन और सामाजिक संगठन की अपनी प्रणालियों में शामिल किया। भारशिव अपने समय के कई राजलिनिएजों की तरह गुरुकुल के नाम से जाने जाने वाले प्रसिद्ध शिक्षण संलोकेशनों के संरक्षक थे। ये गुरुकुल, जो अक्सर शांत वन सेटिंग्स में स्थित होते थे, सीखने के केंद्र थे, जहां सभी क्षेत्रों के छात्र सम्मानित सेजियों के अधीन अध्ययन टैक्सने के लिए एकत्रित होते थे। ऐसी ही एक संस्था भारद्वाज गुरुकुल का भारशिव शासकों के लिए विशेष महत्व था। उनका मानना था कि उनके वंश का पता वैदिक ग्रंथों के एक पूजनीय व्यक्ति ऋषि भारद्वाज से लगाया जा सकता है। इस संबंध ने उनके शासन में लेजिटिमाइजेता की एक और परत जोड़ दी, जो उन्हें ज्ञान, ज्ञान और आध्यात्मिक अधिकार के लिए जाने जाने वाले वंश से जोड़ती है। भारशिवों ने भारद्वाज गुरुकुल को उदारतापूर्वक समर्थन दिया, जिससे सीखने और विद्वता के केंद्र के रूप में इसकी निरंतर प्रमुखता सुनिश्चित हुई।